नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों रोटी बेलते समय भूल कर भी ना करें ये गलतियां चुटकियों में खत्म हो जाएगी सारी धन संपत्ती यह कौन सी गलतिया है इसको जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आती ऐसे में रसोई घहर में काम करते समय अक्सर थोड़ी बहुत सौधानिया बरतना बेहत जरूरी है जोतिस सास्त्रे में भी कुछ ऐसा नियम बताया गया है जिसका पालन करने से आपको कभी आर्थिक संकट का सामना नहीं करना पड़ेगा खास तोर पर रोटी बेलते सम समय आवाज करता है लेकिन जोतिस सास्त्र के अनुसार रोटी बेलते समय चकले से आवाज आना असूब होता है जोतिस सास्त्र के मुताबिक अगर रोटी बेलते समय चकले से आवाज आती है तो यह धन हानी का संकेत होता है और इसी वजह से आपको आर्थिक संकट का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तो इसलिए रोटी बेलते समय ध्यान रखे कि भूल कर भी चकले से आवाज नहीं आनी चाहिए। यदि चकला थोड़ी आवाज करता है तो उसके नीचे कोई कपड़ा रखे ताकि चकले से आवाज ना आए। दोस्तो रोटी परोस्ते समय भी रखे यह सावधानिया रोटी परुष्टे समय भी आपको थोड़ी सावधानिया रखनी चाहिए क्योंकि आपकी एक छोटी शिल्ण परवाहि आपको बड़ा नुक्सान पहुचा सकती हैं ध्यान रखे कि कभी भी किसी की थाली में तीर रोटी नहीं परुष्टनी चाहिए इसे असुब माना जाता है इसके अलावा ध्यान रखे कि रोटी सर्व करते समय या रोटी देते समय हमेशा किसी प्लेट का उपयोग करें क्योंकि जल्दबाजी में कई बार लोग हाथ से रोटी सर्व कर देते हैं अर्थात रोटी को हाथ से ही दे देते हैं जो कि बहुत गलत माना जाएं तो यह वीडियो आपको कैसा लगा यह कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आज के लिए बस इतना ही कमेंट बॉक्स में लिखे जैसरवा